हेलो एवरीवन, आज शेयर करने जा रही हूँ फूलगोभी आलू की dhabastyle की सब्जी। एकदम अलग सी recipe है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। एक बार recipe को इसी तरीके से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बहुत सारी तरह की आपने फूलगोभी आलू बना के खाई होगी, लेकिन इस तरह की आपने नहीं बनाई होगी। बनाने का तरीका जो है ना एकदम सेम होता है, लेकिन कुछ-कुछ बातों का जो है ना आपको ध्यान में रखना होगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी recipe को शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा फूल ले लिया है, यानी कि फूल गोभी का फूल लिया है। साथ ही यहाँ पे हम लेंगे दो आलू। अब चलिए इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। बहुत ही कम समय में आप इस सब्जी को बना के तैयार कर पाएंगे और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है फ्रेंड्स। तो चलिए सबसे पहले हम इसके डंठल को तोड़ लेते हैं। फूल गोभी के ऊपर जितने डंठल है ना उसको आप तोड़ लीजिए। अभी जो है ना अभी के सीज़न में बहुत ही बढ़िया सा फूल गोभी आ रहा है, यानी कि मार्केट में नई नई फूल गोभी आई है और इसे खाने में जो है ना बहुत ही अच्छा लगता है, यानी कि बहुत ही नरम होते हैं, बहुत ही जल्दी से पक भी जाते हैं। अब चलिए हम फूल को अलग-अलग कर लेते हैं। हाथों से या चाकू से काट के आप फूल को अलग-अलग कर लीजिए। इस तरीके से अगर आप फूल को तोड़ते हैं ना तो फूल बिल्कुल भी नहीं बिखरते हैं। अब जितना बड़ा आपको साइज़ चाहिए उसी हिसाब से आप इसमें कट लगा लीजिए। छोटा पीस चाहिए तो छोटा भी रख सकते हैं या बड़ा चाहिए तो बड़ा भी रख सकते हैं। लेकिन छोटे-छोटे फूल रखने से क्या होता है ना, जल्दी से ये पक जाते हैं और खाने में भी टेस्टी लगते हैं। चलिए इसी तरीके से हम सारे फूल को अलग-अलग कर लेते हैं। और अभी के सीज़न में जो है ना फूलगोभी में कीड़े भी नहीं होते हैं, तो आप आराम से फूलगोभी को खा सकते हैं। और अभी का सीज़न वाला फूलगोभी जो है ना बहुत ही अच्छा होता है, यानी कि टेस्टी भी बनता है। सभी को मैंने कट कर लिया है, इसी तरीके से आप भी इसे कट कर लीजिएगा। अब चलिए बारी आती है फूलगोभी को धोने की। तो बहुत अच्छे से तीन से चार बार आप इसे धो लीजिएगा, या तो आप इसे गर्म पानी में डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पे हम लेंगे दो आलू। दो आलू को भी हम छील लेंगे और इसे भी हम लंबे पीसेस में कट कर लेंगे। तब तक हम फूलगोभी को पानी में भिगो के रख देते हैं। आलू को छील लीजिएगा और लंबे आकार में इसे आप कट कर लीजिएगा। थोड़े मोटे पीसेस में ही कट करने हैं ताकि आलू जो है ना गले नहीं। जितना देर आपको फूलगोभी पकाने में टाइम लगेगा ना उतना ही देर में आलू भी पक जाएगा, इसीलिए आलू के थोड़े मोटे पीसेस ही रखिएगा। ये देखिए सारे आलू को मैंने कट कर लिया है। अब आलू को भी हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। उसके बाद जो है ना हम चलेंगे आगे के प्रोसेस में, यानी कि इसे पकाने के प्रोसेस में। फूलगोभी आलू को मैंने वॉश कर लिया है बहुत अच्छे से। अब चलिए गैस पे एक हम कढ़ाई को गर्म कर लेते हैं। कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाए इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच जितना सरसों का तेल। इस सब्जी के लिए हम सरसों का तेल का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ढाबे में जो है ना सरसों के तेल में ही वो पकाते हैं, इसीलिए टेस्ट जो है ना बहुत ही अच्छा आता है। तेल को अच्छे से गर्म कर लीजिए, उसके बाद सारे फूल को इसमें डाल दीजिए। अब फूल को जो है ना बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, फ्लेम को मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पे आप इसे तब तक भूनिए जब तक कि बहुत ही बढ़िया सा सबके ऊपर स्पॉट ना आ जाए, यानी कि बहुत ही बढ़िया सा कलर आ जाना चाहिए।
जब तक कि हमारी फूलगोभी भुन रही है तब तक हम क्या करेंगे ना, लहसुन प्याज को काट लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 10 से 12 लहसुन की कली ली है, दो हरी मिर्च ली है, साथ ही मैंने दो प्याज लिया है। सभी को आप छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लीजिए, यानी कि लहसुन और हरी मिर्च को हमें छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेने हैं और प्याज को जो है ना हम लंबे टुकड़ों में कट कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही महीन पीसेस में मैंने इसे कट कर लिया है। इसी तरीके से आपको भी इसे कट कर लेना है। अब प्याज को हम इस तरीके से लंबे टुकड़ों में कट कर लेंगे। इस तरीके से अगर आप प्याज को कट करते हैं ना तो प्याज के जो है ना लेयर्स निकल जाते हैं और बहुत अच्छे से प्याज जो है ना भुन जाते हैं। अब चलिए सभी की कटिंग हो चुकी है, चलते हैं फूलगोभी की तरफ। फूलगोभी भी देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से भून गए हैं और बहुत ही बढ़िया सा स्पॉट आ चुका है सभी के ऊपर। इसी तरह से आपको भी फूलगोभी को फ्राई करना है, यानी कि भून लेना है, शैलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना है। अब चलिए सभी को निकाल के हम प्लेट में रख लेते हैं। उसके बाद सेम कढ़ाई में हम डालेंगे दो से तीन चम्मच जितना ही सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म कर लीजिए। उसके बाद इसमें आप डालिए आलू के पीसेस को। अब आलू के पीसेस को भी हमें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, फूलगोभी और आलू को अलग-अलग से ही फ्राई करना है, दोनों को एक साथ मिक्स करके फ्राई नहीं करना है, क्योंकि दोनों का जो है ना पकने का टाइम अलग-अलग होता है। अगर आप दोनों को एक साथ पका देंगे तो बहुत अच्छे से जो है ना कलर नहीं आ पाएंगे, यानी कि फूलगोभी में पहले कलर आ जाएगा और आलू में जो है ना बाद में आएगा। ये देखिए आलू को भी मैंने बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब आलू को भी आप निकाल के फूलगोभी वाले प्लेट में रख लीजिए। इसी तरह से आपको आलू को फ्राई करना है, यानी कि इतना ही कलर लाना है, तभी जाके जो है ना ढाबा वाला टेस्ट आएगा। बहुत अच्छे से दोनों को मैंने फ्राई कर लिया था। अब सेम कढ़ाई में आप डालिए तीन से चार चम्मच जितना सरसों का तेल। थोड़ा सा तेल का इस्तेमाल हम ज़्यादा करेंगे। अब इसमें आप डालिए एक टीस्पून जीरा, साथ ही दो लौंग डालेंगे, एक हम दालचीनी डालेंगे और एक हरी इलायची डाला है मैंने, साथ ही एक टीस्पून मैंने कसूरी मेथी डाला है। सभी को थोड़ी देर पका लीजिए। थोड़ा सा हींग डाल दीजिए, हींग से बहुत ही अच्छी डाइजेशन होती है तो ज़रूर से डालिएगा। थोड़ी देर पकने के बाद इसमें हम डालेंगे कटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च को। अब बहुत अच्छे से इसे आप पका लीजिए। दो से तीन मिनट आपको लग सकते हैं इसे पकाने में और फ्लेम को जो है ना लो ही रखिएगा। ये देखिए बहुत अच्छे से जो है ना ये पक चुके हैं। इसी तरह से आपको इसे पकाना है, तभी जाके जो है ना बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। जब तक कि लहसुन का कलर अच्छा सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक आपको इसे पका लेना है। उसके बाद इसमें आप प्याज को डाल दीजिए। अब प्याज को भी आप बहुत अच्छे से भून लीजिए। चार से पाँच मिनट जितना आप इसे भून लीजिए। ये देखिए प्याज बहुत अच्छे से जो है ना भून चुका है। इस तरीके से अगर आप प्याज को कट करते हैं ना तो प्याज बहुत अच्छे से भुन जाते हैं, क्योंकि सारे लेयर्स जो है ना खुल जाते हैं। अब एक टीस्पून भर के आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और इसे भी आप एक से दो मिनट जितना पका लीजिए। बहुत अच्छे से मैंने इसे पका लिया है। अब बारी आती है सूखे मसाले डालने की, तो यहाँ पे फ्लेम को जो है ना लो ही रखिएगा। अब एक टीस्पून भर के आप इसमें काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए, साथ ही थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दीजिए।
एक चौथाई चम्मच आप इसमें हल्दी पाउडर डाल दीजिए। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और बहुत अच्छे से इसे आप मिक्स कर लीजिए ताकि कलर जो है ना बहुत ही अच्छा सा आ जाए। इस तरीके से अगर आप थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ना तो बहुत ही बढ़िया सा कलर आ जाता है। एक से दो मिनट जितना आप इसे पका लीजिए ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। देख सकते हैं बहुत अच्छे से मसाले पक चुके हैं और कलर भी बहुत ही अच्छा सा आ चुका है। अब बाकी के मसाले भी हम डाल ही देते हैं। तीन चौथाई चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर डाल दीजिए, एक चम्मच आप इसमें धनिया पाउडर डाल दीजिए, साथ ही थोड़ा सा किचन किंग मसाला डाल दीजिए। सिर्फ इतने से मसाले से बहुत ही अच्छी सी सब्जी बनके तैयार होती है फ्रेंड्स। अब मसालों को आप बहुत अच्छे से भून लीजिए। ज़रूरत होने से थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिएगा ताकि मसाले जो है ना बहुत अच्छे से भून जाए। मसालों को बहुत अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने मसालों को भून लिया है। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही थी। तो जब आप किसी भी सब्जी में कसूरी मेथी डालते हैं ना तो बहुत ही बढ़िया सा एरोमा आता है और पूरे घर में जो है ना इसकी खुशबू फैल जाती है। अब बारी आती है इसमें डालने की टमाटर की पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने एक टमाटर को पीस लिया था, उसे आप इसमें डाल दीजिए। साथ ही स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। उसके बाद जो है ना टमाटर को हमें बहुत अच्छे से पका लेना है। मसाले जो है ना बहुत अच्छे से पहले से ही पके हैं। अब बस हमें टमाटर को पकाना है। तीन से चार मिनट जितना आप इसे पका लीजिए और यहाँ पे फ्लेम को आप मीडियम रख सकते हैं। मीडियम फ्लेम पे आप इसे बहुत अच्छे से भून लीजिएगा। ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने मसालों को भून लिया है, यानी कि टमाटर को भून लिया है। अब बारी आती है इसमें डालने की आलू गोभी की। जो आलू और गोभी को हमने फ्राई करके रखा था ना, यानी कि शैलो फ्राई करके रखा था ना, उसे हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा ये पक चुका है, बहुत ज़्यादा नहीं पका है, टेन परसेंट जितना जो है ना ये पक चुका है। अब बाकी का कसर जो है ना हम मसाले में पूरी करेंगे। अब बहुत अच्छे से मसालों के साथ आलू गोभी को मिक्स कर लीजिए। ये वाला प्रोसेस जो है ना आपको ज़रूर से करना है। पाँच से सात मिनट तक आपको इसे भूनना है मसालों के साथ। जब तक आप मसालों के साथ आलू गोभी को नहीं भूनेंगे तब तक जो है ना मसालों का सारा फ्लेवर जो है ना आलू गोभी के अंदर तक नहीं जा पाएगा। इसीलिए इस प्रोसेस को आप ज़रूर से कीजिएगा। ढक्कन लगा के आप इसे भून लीजिए। बीच-बीच में आप इसे ज़रूर से चेक करते रहिएगा। ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने मसालों के साथ आलू गोभी को पका लिया है। थोड़े से ये नरम भी हो गए हैं और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही थी फ्रेंड्स। और देख सकते हैं कितना मज़ेदार लग रहा है ये। बहुत ही चटपटा ये बनके तैयार हुआ था फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनी थी। तो एक बार इसी तरीके से recipe को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अब बारी आती है पानी डालने की। अगर आपको ड्राई सब्जी बनाना हो तो आप क्या कर सकते हैं ना, इसी तरह से इसे पका सकते हैं, यानी कि लो फ्लेम पे ही आप इसे पका लीजिएगा और इसे आप पूरी पराठे के साथ खा सकते हैं, या तो आप ट्रैवलिंग में भी इसे कैरी कर सकते हैं। दो दिन तक जो है ना ये सब्जी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। अब यहाँ पे मैंने डेढ़ गिलास जितना पानी डाला है, क्योंकि ये सब्जी जो है ना थोड़ी सी गीली ही अच्छी लगती है, यानी कि ग्रेवी वाली ही अच्छी लगती है और चावल के साथ जो है ना इसे खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी डाला है। बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए और ढक्कन लगा के इसे आप 10 से 12 मिनट के लिए पका लीजिए। या तो आप इसे तब तक पकाइए जब तक कि आलू गोभी अच्छे से पक ना जाए। 10 से 12 मिनट तक मैंने इसे पका लिया था। चलिए चेक कर लेते हैं। ये देख सकते हैं बहुत अच्छे से जो है ना सब्जी में उबाल आ रही है और बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही थी। दोनों को मैंने चेक कर लिया था, बहुत अच्छे से ये पक चुके हैं। अब फाइनली इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा ही डालिएगा। साथ ही एक लंबे टुकड़ों में कटा हुआ टमाटर डाल दीजिए, इससे जो है ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो ज़रूर से डालिएगा। थोड़ा सा हरा धनिया का पत्ता डाल दीजिए, उसके बाद इसे आप मिक्स कर लीजिए। अब हमें क्या करना है ना, बस दो मिनट के लिए जो है ना इसे पका लेना है। दो मिनट से ज़्यादा नहीं पकाना है। ढक्कन लगा के बस आप इसे दो मिनट जितना पका लीजिए। दो मिनट के बाद ही इसे हम वापस से चेक कर लेंगे और देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आ चुका है सब्जी में। दो मिनट के बाद ही आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सी सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। और खुशबू तो आप पूछिए ही मत, जब तक आप इस recipe को बनाएंगे नहीं तब तक आपको यकीन नहीं होगा। ये देखिए ग्रेवी में बहुत ही बढ़िया सी कंसिस्टेंसी है। अगर आपको और भी थिक ग्रेवी चाहिए तो थोड़ी देर और इसे आप पका लीजिएगा, या तो आप पानी की मात्रा जो है ना कम डालिएगा। अब थोड़े से कटे हुए अदरक के जूलियन से इसे गार्निशिंग कर दीजिए और बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता डाल दीजिए। बहुत ही बढ़िया सा इससे टेस्ट आता है। अब गैस को जो है ना बंद कर दीजिए। उसके बाद गर्मा गर्म इस सब्जी को सर्व कीजिए पराठे के साथ, रोटी के साथ या सिंपली राइस के साथ। ढक्कन लगा के पाँच मिनट के लिए रख दीजिएगा ताकि अदरक का फ्लेवर जो है ना बहुत ही बढ़िया से ग्रेवी में आ जाए। पाँच मिनट के बाद ही आप देखेंगे ना बहुत ही अच्छी सी सब्जी बन के तैयार हो जाएगी। बहुत ही टेस्टी बनी थी फ्रेंड्स। तो जब तक आप इस recipe को बनाएंगे नहीं तब तक आपको यकीन नहीं होगा। तो जल्दी से जाके सीजन की पहली फूलगोभी की सब्जी बनाइए और सभी के साथ एंजॉय कीजिए, यानी कि रोटी के साथ, पराठे के साथ या सिंपली राइस के साथ आप इसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इस तरीके से एक बार इस सब्जी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आप सभी को ये recipe बहुत ही पसंद आएगी। और बनाने में मात्र आपको 15 से 20 मिनट ही लगेंगे। बहुत ही कम समय में सब्जी बनके तैयार हो जाती है फ्रेंड्स और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। थोड़ा सा ऊपर से आप बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता डाल दीजिए। उसके बाद आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। पूरी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं या तो स्टीम राइस के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। dhabastyle की आलू फूलगोभी की सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। तो recipe बनाने के बाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा और ढेर सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। और मुझे support करने के लिए फ्रेंड्स चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
और आपको ये recipe कैसी लगी ज़रूर से मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मैं हमेशा ही इसके साथ राइस ही सर्व करती हूँ, तो आज भी मैंने राइस बना लिया था और उसे ही मैं इसके साथ सर्व करने वाली हूँ। मेरे घर में इस तरीके का कॉम्बिनेशन सभी को बहुत ही पसंद आता है। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा प्लेट बन के तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी बनी थी फ्रेंड्स। तो एक बार वीडियो को ज़रूर से वॉच कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए। इस तरीके से आप इस आलू गोभी की सब्जी को राइस के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स। और सर्दियों के मौसम में जो है ना आलू गोभी की सब्जी और राइस मिल जाए तो और किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। इस सब्जी को आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, लंच में बना सकते हैं या कभी भी बना सकते हैं, यानी कि डिनर में भी बना के तैयार कर सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो ज़रूर से recipe को ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और बनाने के बाद आपको ये recipe कैसी लगी ज़रूर से मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। आप सभी के कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहता है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नई वीडियो में नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।